इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी टील दस मिली ग्राम टैबलेट हाई ब्लड प्रेश हाई पटेंशन के इलाज के लिए इस्तिमाल की जाने वाली दवा है यह केल्शियम चैनल ब्लॉकर नामक दवाओं की श्रेनी से संबंधित है जो ब्लड प्रेश को कम करने में मदद करती है यह दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने में मदद करता है एंजायना हिरिदे संबंधित सीने में दर्ड को रोकने के लिए इसे भी लेने की सलाह दी जाती है स्टील 10 मिली ग्राम टैबलेट को अकेले या अन् दोज आपकी कंडीशन की गंभीरता पर निर्भर करती है। आप इसे दिन के किसी भी समय भूजन के साथ या बिना खाय ले सकते हैं। लेकिन प्रती एक दिन इसे एक ही समय पर लेना सबसे अच्छा है। डॉक्टर इसे जब तक लेने की सलाह देते हैं। तब तक इसे लेते रहें। अपने आप इस दवा को लेना बंद न करें। चाहे आप बहतर महसूस कर रहे हों क्यूंकि हाई ब्लड प्रेश में अकसर कोई लक्षन नहीं होते हैं। इसके कारण अचानक होने वाली बढ़ोतरी की पहचान करना मुश्किल हो जाता है। और अगर आप इसे लेन अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें। सबसे सामान्य साइड इफेक्ट में धकान, एडिमा, पैरों में सूजन, नींद आना, चक्कर आना, फ्लशिंग, हिर्दे की असामान्य धरकन, दिल की धरकन बढ़ जाना और सिर दर्द शामिल हैं। अगर इन में से कोई भी आपक को परिशान करता है या नहीं जाता है, तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें। पैर या टिखनो में सूजन और दिल की धरकन बढ़ जाना जैसे साइड इफेक्ट की गंभीरता अन्य समान वर्ग की दवाओं की अपेक्षा कम होती है। स्टडी दिखाया है कि इसका किड डॉक्टर से भी सलाह लेनी चाहिए। अपने द्वारा ली जाने वाली सभी दवाओं के बारे में अपने डॉक्टर को भी बताएं विशेश रूप से जिनका इस्तेमाल हाई ब्लड प्रेशर यहरदय के इलाज के लिए किया जाता है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है। आपको अपना ब्लड प्रेशन यमित रूप से चेक करना चाहिए। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करक के नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।